हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल perfectpharmacy पे। मैं हूं सुनीता कंवर और आज के वीडियो के अंदर हम जो Pharmaceutics फ़र्स्ट सब्जेक्ट है फ़र्स्ट सेमेस्टर का, उसकी सेकेंड यूनिट जो है वो डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि जो फ़र्स्ट सेमेस्टर है कंप्लीट, उसके किस किस सब्जेक्ट के अंदर से कितने कितने टॉपिक्स जो है वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। सो, सबसे फर्स्ट सब्जेक्ट हमारे पास आता है HAP 1st, मतलब human anatomy and physiology first. तो इसकी जो यूनिट फर्स्ट है उसके कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स चैनल पर अवेलेबल है एंड जो इसकी यूनिट सेकंड है उसके कुछ वीडियो लेक्चर जो है वो चैनल पर अवेलेबल है, वो आप प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर सकते हैं। आपको मतलब किसी भी सब्जेक्ट के वीडियोज़ देखने हो या फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या क्वेश्चन पेपर कुछ भी देखना हो या एमसीक्यूज़ भी देखने हो तो आप उस सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट में जाकर के जो है देख सकते हैं। वहाँ पर उस सब्जेक्ट से रिलेटेड जितनी भी वीडियोज़ है वो सारी एक ही प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है। देन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूनिट वाइज के किस किस यूनिट में से कौन कौन से क्वेश्चंस या टॉपिक्स जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये वाली वीडियो अवेलेबल है। देन एमसीक्यूज़ की वीडियो जो है वो भी अवेलेबल है एंड जो क्वेश्चन पेपर है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स वो भी HAP 1st के अवेलेबल है। देन सेकंड सब्जेक्ट हमारे पास आता है Pharmaceutical analysis. तो इसकी जो यूनिट फर्स्ट है उसके कुछ लेक्चर्स जो है वो अवेलेबल है यूट्यूब चैनल पर। देन एमसीक्यूज अवेलेबल है। देन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है यूनिट वाइज, मतलब हर एक एक यूनिट के अंदर से कौन से टॉपिक या फिर क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है जो सब्जेक्टिव जो एग्जाम होता है उसके अंदर पूछे जाते हैं तो वो अवेलेबल है। Then previous year question paper जो है वो भी अवेलेबल है। नेक्स्ट सब्जेक्ट आता है Pharmaceutics। Pharmaceutics की जो यूनिट फर्स्ट है इसके लेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं एंड जो यूनिट सेकंड है वो हम आज से स्टार्ट करेंगे। देन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूनिट वाइज वो वाली वीडियो अवेलेबल है। देन एमसीक्यूज भी अवेलेबल है यूनिट वाइज एंड जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है सब्जेक्ट क्वेश्चन पेपर जो आता है उसके वो भी अवेलेबल है। लास्ट सब्जेक्ट हमारे पास आता है inorganic chemistry। इसके जो यूनिट फर्स्ट से लेकर के यूनिट फोर्थ के हैं सारे के सारे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है। सिर्फ और सिर्फ फिफ्थ यूनिट जो है उसके वीडियो लेक्चर्स जो हैं वो चैनल पर अवेलेबल नहीं है, वो भी मैं जल्दी से जल्दी अपलोड करने की कोशिश करूँगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है यूनिट वाइज उसकी वीडियो अवेलेबल है। देन एमसीक्यूज जो है जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, कुछ लोगों के क्या है ऑनलाइन एग्जाम होते हैं तो उन्हें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस चाहिए होते हैं तो वो भी जो है वो अवेलेबल है। And then previous year question papers जो है वो भी अवेलेबल है। तो फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो हमारे पास मेन एंड जो इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी वाले चार सब्जेक्ट होते हैं उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि क्या क्या चीज़ें अभी अवेलेबल हैं एंड बाकी की चीज़ें जो है वो हम जल्दी से जल्दी प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। एंड अगर आपको किसी भी टॉपिक पर जल्दी से जल्दी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि उस टॉपिक पर जल्दी से जल्दी जो है वीडियो लाने की कोशिश करें। नाउ Pharmaceutics की जो सेकेंड यूनिट है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो सेकेंड यूनिट जो है इसके अंदर तीन पार्ट है। First is pharmaceutical calculations, second is powders and third is liquid dosage form. So इसके अंदर से जो फर्स्ट पार्ट आता है Pharmaceutical कैलकुलेशंस, इस टॉपिक में से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन जो है वो बहुत कम पूछे जाते हैं, फिर पूछे ही नहीं जाते, तो ये टॉपिक जो है वो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है सब्जेक्टिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से।
सो सेकेंड टॉपिक जो है सेकेंड यूनिट का Powders, उसे हम आज के वीडियो के अंदर कंप्लीट डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हमें ये बताना है कि powder जो है इसकी डेफिनेशन क्या होती है। तो powder जो है ये एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है फाइनली डिवाइडेड पार्टिकल्स का या फिर मटेरियल्स का ड्राई फॉर्म के अंदर। तो हमारे पास क्या क्या बात आ गई, सबसे पहला तो ये कि powder जो है वो एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। देन ये जो है ड्राई फॉर्म के अंदर अवेलेबल होता है। साथ ही साथ powder जो है ये सॉलिड डोजेज फॉर्म होते हैं एंड ये जो है दो फॉर्म्स के अंदर एग्जिस्ट कर सकते हैं, क्रिस्टलाइन फॉर्म के अंदर भी एंड एमॉर्फस फॉर्म के अंदर भी। Powders जो है इन्हें इंटरनली भी यूज़ करा जाता है एंड एक्सटर्नली भी यूज़ करा जाता है। एंड जो पार्टिकल साइज होता है powder का, मतलब जो powder होते हैं उसके अंदर भी अलग अलग पार्टिकल्स ही तो प्रेजेंट होते हैं, उससे मिलकर के powder जो है वो बना होता है। तो जो पार्टिकल साइज होता है powder का वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसकी physical, chemical and biological property के अंदर। ठीक है, तो ये थी सिंपली डेफिनेशन powder की। इसके बाद में सेकेंड टॉपिक हमारे पास आता है क्लासिफिकेशन ऑफ Powders, मतलब Powders जो है इन्हें अलग अलग किन क्लासेस के अंदर डिवाइड किया जा सकता है। तो powder जो है इन्हें फाइव डिफरेंट क्लासेस के अंदर क्लासीफाई किया जा सकता है। फर्स्ट आते हैं bulk powder for internal use, second आते हैं bulk powder for external use, third आते हैं simple and compound powder for internal use, fourth आते हैं powder enclosed in sachets and fifth आते हैं कंप्रेस्ड powder और टैबलेट ट्राइचुरेट्स। सो अब हर एक एक टाइप की जो डेफिनेशन है वो हम लोग जानेंगे कि मतलब bulk powder for internal use जो है इसका क्या मतलब होता है एंड ऐसे ही हर एक एक क्लास जो है इसका मतलब क्या होता है। सो सबसे फर्स्ट आता है bulk powder for internal use. So जब कोई एक powder होता है उसके जो डोज की एक्यूरेसी है वो इंपॉर्टेंट नहीं होती, मतलब जैसे ये है कि कोई powder जो है वो हमें इतने ही ग्राम का चाहिए, तो जब उसकी एक्यूरेसी जो है डोज की वो इंपॉर्टेंट नहीं होती तो powder जो होता है उन्हें बल्क के अंदर, बल्क का मतलब होता है कि बहुत सारा एक साथ, तो powder को जो है बल्क के अंदर डिस्पेंस करा जाता है जब उसकी डोज की एक्यूरेसी जो है वो इंपॉर्टेंट नहीं होती है। देन इन्हें जो वाइड माउथ कंटेनर होते हैं, मतलब ऐसे कंटेनर जिनका जो मुंह होता है, मतलब जैसे कोई बॉटल हो गई तो उसका मुंह अगर बड़ा होता है तो उस टाइप के कंटेनर के अंदर इन्हें सप्लाई करा जाता है जिससे कि इसे ईजिली स्पून की मदद से जो है रिमूव करा जा सके, इसलिए जो है वाइड माउथ कंटेनर के अंदर इन powder को स्टोर किया जाता है। नाउ सेकेंड आते हैं bulk powder for external use. तो इसका सिंपली मतलब क्या हो रहा है, एक्सटर्नल यूज़ का मतलब ये है कि एक्सटर्नली ही यूज़ करा जाता है एंड फर्स्ट वाला जो इंटरनल यूज़ के लिए बल्क powder था इसे जो है इंटरनल कैविटीज़ के अंदर भी यूज़ करा जाता है बॉडी की। नाउ जो bulk powder for external use होते हैं नॉन पोटेंट सब्सटेंसेज होते हैं एंड इन्हें मेनली ग्लास या फिर प्लास्टिक के कंटेनर के अंदर जो है सप्लाई किया जाता है। नाउ जो bulk powder for external use होते हैं इसके अंदर एग्जाम्पल आ सकते हैं डस्टिंग powder हो गए, इनसफ्लेशन हो गए, स्नफ्स हो गए, डेंटिफ्राइजेस हो गए, ये सब जो है bulk powder for external use होते हैं। थर्ड टाइप आता है हमारे पास simple and compound powder for internal use. तो इसके अंदर क्या होता है कि सिंपल powder ऐसा powder होता है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही इंग्रेडिएंट जो है वो प्रेजेंट होता है एंड अगर जो वो एक इंग्रेडिएंट क्रिस्टलाइन फॉर्म में है तो उसे powder फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर लिया जाता है। देन जो कंपाउंड powder होते हैं इसके अंदर क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो यूज़ होते हैं एंड उन्हें एक साथ मिक्स करा जाता है एंड देन जितना डोज हमें चाहिए होता है उतना जो है अलग अलग कर लिया जाता है। नेक्स्ट क्लास आती है powder एनक्लोज्ड इन कैचेट्स। तो यहाँ पर कैचेट्स जो है ये एक डोजेज फॉर्म होती है, तो Powders जो कि कैचेट्स के अंदर एनक्लोज्ड होते हैं वो आते हैं इस क्लास के अंदर। तो कैचेट्स क्या है, ये सॉलिड यूनिट डोजेज फॉर्म होती है ड्रग की एंड ये जो है राइस पेपर की मदद से मोल्ड किए जाते हैं। अब जो राइस पेपर होता है वो mixture of rice flour and water से बना होता है एंड जो ये मिक्सचर होता है राइस फ्लोर एंड वाटर का, इसे दो जो सिलेंडर्स होते हैं जो कि रिवॉल्व कर रहे होते हैं वो पॉलिश्ड होते हैं एंड हॉट होते हैं, तो उनके बीच में जो है राइस फ्लोर एंड वाटर के मिक्सचर को रख दिया जाता है एंड उसकी मदद से जो है राइस पेपर बनता है जिसके अंदर कैचेट्स जो होते हैं उन्हें मोल्ड किया जाता है। एंड जो ये कैचेट्स होते हैं भी दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो आते हैं वेट सील कैचेट्स एंड एक आते हैं dry seal sachets. Now next class आती है कंप्रेस्ड powder और टैबलेट ट्राइचुरेट्स। इसके अंदर क्या होता है कि जो powder है उसे टैबलेट के फॉर्म में मोल्ड कर दिया जाता है एंड जो मोल्डेड टैबलेट्स होती हैं वो अलग अलग तरह की हो सकती हैं, जैसे कि वो फ्लैट हो सकती हैं, सर्कुलर डिस्क टाइप की हो सकती हैं एंड इसके अंदर यूजुअली एक पोटेंट सब्सटेंस प्रेजेंट होता है जो कि लैक्टोज, डेक्सट्रोज या फिर किसी दूसरे सुटेबल सॉल्वेंट के साथ में मिक्स किया हुआ होता है। ठीक है, तो कंप्रेस्ड powder या फिर टैबलेट ट्राइचुरेट्स के अंदर क्या आ जाएगा कि इसके अंदर powder को टैबलेट की फॉर्म में मोल्ड किया हुआ होता है। ठीक है ना, तो ये था complete classification of powders. Now next आते हैं Advantages of powder, मतलब powder फॉर्म में ड्रग के होने से उसके Advantages क्या क्या होंगे। तो सबसे फर्स्ट एडवांटेज ये होता है कि ये स्टेबल होता है, मतलब powder फॉर्म में अगर ड्रग होती है तो वो बाकी दूसरे डोजेज फॉर्म से ज़्यादा स्टेबल होती है। सेकेंड पॉइंट हमारे पास ये आता है कि इसका जो ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है वो रैपिड होता है, मतलब कोई भी ड्रग हम लेते हैं तो इसलिए लेते हैं कि वो कोई पर्टिकुलर फार्माकोलॉजिकल एक्शन हमारी बॉडी के ऊपर प्रोड्यूस करे, मतलब किसी चीज़ को वो हमारी बॉडी के अंदर जा करके ठीक करे। तो जो powder का ऑनसेट ऑफ एक्शन होता है वो बाकी दूसरे जो सॉलिड डोजेज फॉर्म होते हैं उससे फास्ट होता है, क्योंकि powder जो है उसके अंदर क्या होगा, सॉल्ट सीधे हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाएगा। लेकिन अगर हम टैबलेट या फिर कैप्सूल लेंगे तो उनके अंदर कुछ कोटिंग्स भी प्रेजेंट होती है, तो हमारी बॉडी पहले उन कोटिंग्स को हटाती है एंड देन उसके बाद में सॉल्ट जो है वो साइट ऑफ एक्शन तक पहुंचता है। नेक्स्ट एडवांटेज इसका ये आता है मोर इजी टू कैरी। तो जो powder फॉर्म होता है ये ईजी होता है कैरी करने में एज कंपेयर टू अगर हम लिक्विड डोजेज फॉर्म को कैरी करते हैं। सो लिक्विड डोजेज फॉर्म से कंपेयर करें तो जो powder फॉर्म है उसे कैरी करना ईजी रहता है। नेक्स्ट आता है chances of incompatibility are less. तो जो ड्रग powder फॉर्म में होती है उसके अंदर इनकम्पैटिबिलिटी के चांसेस जो होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। Next is large quantity can be easily administered. तो powder फॉर्म में जब ड्रग होती है तो ओरली हम उसमें लार्ज क्वांटिटी जो है उसे ईजिली ले सकते हैं। Next is convenient to prescribe. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो कोई भी फिजिशियन है उसके लिए कोई भी powder है उसका स्पेसिफिक अमाउंट जो है वो प्रिस्क्राइब करना ईजी रहता है कि भाई दो ग्राम powder लेना है या चार ग्राम powder लेना है या फिर पॉइंट फाइव ग्राम powder लेना है या फिर वन मिलीग्राम powder लेना है, तो इसका डोज प्रिस्क्राइब करना जो है वो ईजी होता है। नाउ नेक्स्ट आते हैं disadvantages of powder dosage form, मतलब ड्रग अगर powder फॉर्म में है तो उसके disadvantages क्या क्या होंगे। तो सबसे फर्स्ट आता है bitter and unpleasant taste drug can not be dispensed.
सो, ऐसी ड्रग जो या तो कड़वी होती है या फिर उसका टेस्ट जो है वो प्लीजेंट नहीं होता, उसे जो है powder फॉर्म के अंदर डिस्पेंस नहीं किया जा सकता। सेकेंड है deliquescent and hygroscopic drugs can not be dispense. So जो ड्रग्स डेलिक्वेसेंट होती है मतलब ये है कि वो लिक्विड के अंदर कन्वर्ट होने की उनके अंदर टेंडेंसी होती है, या फिर हाइग्रोस्कोपिक होती है मतलब मॉइस्चर को वो बहुत जल्दी एटमॉस्फेयर में से एब्जॉर्ब कर लेती हैं। तो ऐसी ड्रग्स जो है उन्हें powder के फॉर्म में डिस्पेंस नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट आता है dispensing of powder is time consuming. Powder की जो डिस्पेंसिंग करी जाती है वो टाइम कंज्यूमिंग होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि powder का एक पर्टिकुलर वेट जो है वो प्रिस्क्राइब करा जाता है, तो उसे वे करना पड़ता है एंड then उसे डिस्पेंस करना पड़ता है। अगर कोई टैबलेट को प्रिस्क्राइब करता है तो उसे ईजिली काउंट करके डिस्पेंस किया जा सकता है, लेकिन अगर कोई powder को प्रिस्क्राइब करेगा तो उसे वे करना पड़ेगा, तो इस वजह से ये प्रोसेस जो है वो टाइम कंज्यूमिंग होता है। Next is drugs that get affected by atmospheric condition can not be dispensed. So ऐसी ड्रग्स जो कि एटमॉस्फेरिक कंडीशन के द्वारा इफेक्ट होती है उन्हें भी powder फॉर्म के अंदर डिस्पेंस नहीं किया जा सकता। तो इसके अंदर वही हाइग्रोस्कोपिक ड्रग्स आ जाएंगी जो क्या करती है कि एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर देती हैं, तो इससे क्या होगा कि वो ड्रग ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए ऐसी कोई भी ड्रग जो कि एटमॉस्फेरिक कंडीशन से इफेक्ट होती है उसे powder फॉर्म के अंदर डिस्पेंस नहीं किया जा सकता। तो आज की वीडियो के अंदर हमने जो powder वाला टॉपिक है इसकी definition, classification and advantages and disadvantages जो है वो डिस्कस करें। बाकी इसके जो थोड़े बहुत टॉपिक्स बच गए हैं, कुछ definitions and mixing of powder and general method of preparation of powder, ये जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी डाउट आए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इन फ़र्स्ट सेमेस्टर के सभी सब्जेक्ट के नोट्स जो है वो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप वहाँ जा करके चेक कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।